आपने अक्सर बाइक, स्कूटर, कार को धक्का मारते हुए देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने Train को धक्का मारते हुए देखा है? अगर नहीं देखा है तो आप यहाँ देख लीजिए। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar की जनता कुछ भी कर सकती है, अब इस बात को लेकर प्रूफ देने की भी जरूरत नहीं है। आपने अक्सर लोगों को बाइक, स्कूटर, कार को धक्का मारते हुए देखा होगा, लेकिन Bihar में कुछ अजीबोगरीब नजारे देखने को मिले हैं, जहां लोग Train को धक्का मारते हुए नजर आ रहे हैं। इतना ही नहीं, Train को धक्का मारकर उस Train को आग से बचाते हुए नजर आ रहे हैं। Bihar के patna हावड़ा रूट पर क्यूल जंक्शन में एक Train में आग लग गई। Train की बोगियां धू-धू कर कर जलने लगी। Train में यात्री भी सवार थे। सबसे पहले उन्होंने अपनी जान बचाई, इसके बाद रेलवे को सूचना दी। फायर ब्रिगेड के आने में समय लग रहा था, तब तक यात्रियों ने हिम्मत दिखाई। जिन दो बोगियों में आग लगी थी उससे Train से अलग कर दिया, फिर बाकी Train के बोगियों को लगे धक्का देने। इसके बाद Train पटरी पर खिसकने लगी। उसका नतीजा ये रहा कि पूरी Train खाक होने से बच गई। धक्का देते देखकर किसी यात्री ने इसका वीडियो बना लिया। अब लोग जो है इसकी जमकर तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। लखीसराय जेल के क्यूल जंक्शन पर Train के डिब्बों को आग से बचाने के लिए एकता की मिसाल देखने को मिली। लोगों ने मिलकर Train को धक्का दिया, फिर पटरी पर Train चलने लगी। इसका नतीजा ये रहा कि पूरी की पूरी Train आग की चपेट से आने में बच गई। अगर यात्रियों ने ऐसा नहीं किया होता तो जब तक फायर ब्रिगेड की टीम आती तब तक पूरी Train जलकर राख हो जाती। दरअसल क्यूल जंक्शन पर गुरुवार को शाम के वक्त patna जेसीडी मेमू Train में अचानक से आग लग गई। इंजन और दो बोगियां जलने लगी। Train स्टाफ को कोई उपाय नहीं सूझ रहा। फायर ब्रिगेड को सूचना तो दे दी गई, मगर Train को जलते देख यात्रियों से रहा नहीं गया। उन्होंने Train स्टाफ की हौसला अफजाई की और पूरी Train को आग लगी बोगियों को अलग कर दिया। अब सवाल था कि Train को कैसे बचाया जाए, उसे आग से कैसे दूर किया जाए। इसके बाद सैकड़ों लोगों ने एक साथ Train को धक्का मारना शुरू कर दिया और वो पटरी पर खिसकने लगी। इसके बाद कुछ घंटा बाद कुछ लोगों ने हाथ बटाया, Train के बाकी बोगियों को भी आग से बचा लिया गया। कहा जा रहा है कि patna के जेसीडी की ओर से जा रहे मेमू पैसेंजर Train जैसे ही क्यूल जंक्शन पर रुकी, उसके इंजन में आग की लपेट जो है वो उठने लगी। आग इतनी तेज थी कि जल्द ही दो डिब्बों में अपनी चपेट में उसने आग को ले लिया। इसके बाद लोगों की एकजुटता और साहस से पूरी Train को आग से बचा लिया। तो आप देख सकते हैं ये कहावत सचमुच है कि एकता में बड़ी ताकत होती है। ऐसा ही कुछ नजारा देखने को मिला Bihar में, जहां Train आग की चपेट में थी और लोग जब तक फायर ब्रिगेड का इंतजार कर रहे होते तब तक लोगों ने अपनी सूझबूझ के साथ Train की बोगी को ही अलग कर दिया।
जिसके कारण दो बोगी जो जल रही थी वो दो बोगी बाकी Train की बोगियों से अलग हो गई और उसके बाद जो बोगी बचे हुए थे वो सारी बोगियां जो है वो आग जलने से बच गई। अब इसके वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। इतना ही नहीं, ये वीडियो वायरल तो हो ही रहे हैं, साथ ही साथ वहां की जो आम नागरिक है उनकी जमकर तारीफ भी की जा रही है कि अपनी सूझबूझ से पूरे Train की बोगी को जलने से आम नागरिकों ने कैसे बचाया है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।